विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak इन दिनों लगातार बिहार का दौरा कर रहे हैं। ए सी एस का पदभार संभालने के बाद kk pathak कभी भी अपने कार्यालय में नहीं बैठते हैं। कार्यालय में बैठने के दौरान भी वे ऑनलाइन बैठक करते रहते हैं। kk pathak सीधे जमीन पर जाकर निरीक्षण करते हैं। उनकी ओर से लगातार विद्यालयों का निरीक्षण किया जाता है। kk pathak ने कटिहार जिले के दर्जनों स्कूलों का निरीक्षण किया है। उन्होंने वहां शिक्षकों और शिक्षा पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिए हैं। मिड डे मील समेत स्कूल के कैंपस की साफ सफाई को लेकर उन्होंने सख्त निर्देश दिया। उसके बाद kk pathak भागलपुर जिले के नौगछिया में पहुंचे, जहां उन्होंने स्कूलों की स्थिति देखकर नाराजगी जताई। इस दौरान उन्होंने कई फैसले ऑन the spot ही ले लिया। उनके साथ जिला शिक्षा पदाधिकारी और अधिकारियों की फौज भी मौजूद थी। kk pathak ने भागलपुर के सीमावर्ती क्षेत्र नौगछिया के कई स्कूलों का निरीक्षण किया। उसके बाद वे प्रखंडों का भी दौरा करने लगे। इस दौरान उन्होंने शिक्षकों के अलावा जिला शिक्षा विभाग से जुड़े अधिकारियों को भड़काया और उनकी क्लास लगा दी। kk pathak जैसे ही मध्य विद्यालय डुमरिया पहुंचे, वहां की व्यवस्था देखकर वे नाराज हो गए। kk pathak ने देखा कि वहां छात्रों के लिए बनाए गए शौचालय में काफी कमी दिख रही है। उसके अलावा स्कूल के पास ही टेंट हाउस का सामान रखा हुआ है। kk pathak से वहां के ग्रामीणों ने शिकायत की और कहा कि आपके आने के सूचना के बाद स्कूल खुला है, स्कूल के हेडमास्टर आते ही नहीं हैं, वो हमेशा गायब रहते हैं। उसके बाद kk pathak ने तुरंत और तत्काल प्रभाव से हेडमास्टर का वेतन बंद करते हुए उन्हें सस्पेंड कर दिया। उसके बाद kk pathak नौगछिया के गोपालपुर प्रखंड पहुंचे, वहां के स्कूलों की जांच की। kk pathak ने स्कूल के शौचालय और बाउंड्री वॉल को ठीक कराने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि बच्चों के खेलकूद के लिए बाउंड्री वॉल का निर्माण बेहद जरूरी है। उन्होंने जिला शिक्षा पदाधिकारी को इसी महीने फंड अलॉट कराने का निर्देश दिया। kk pathak ने प्रखंड के स्कूलों में सभी सुविधा की सही तरीकों से लागू करने का निर्देश दिया और उसके बाद चलते बने। इस दौरान उन्होंने स्कूल परिसर का भ्रमण कर वहां का निरीक्षण किया। वहीं दूसरी ओर उत्क्रमित मध्य विद्यालय पंचगछिया के शिक्षक की काम के दबाव की वजह से मौत होने का मामला सामने आया है। ग्रामीणों में चर्चा है कि शिक्षक हिमांशु शेखर का को जिला शिक्षा पदाधिकारी की ओर से टॉर्चर किया जा रहा था। डी ई ओ की ओर से हिमांशु को रोजाना कॉल करके kk pathak के विजिट को लेकर निर्देश दिया जा रहा था। हिमांशु शेखर इससे काफी दबाव में थे। ग्रामीणों का आरोप है कि साफ सफाई का रजिस्टर मेंटेन करने से लेकर काफी काम के लिए डी ई ओ की ओर से परेशान किया जा रहा था। जिस उत्क्रमित मध्य विद्यालय में हिमांशु शेखर झा शिक्षक थे, उसी के बगल वाले स्कूल में kk pathak निरीक्षण के लिए भी पहुंचे थे। उसके अलावा प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी और कार्यालय के अधिकारी भी शिक्षक को परेशान कर रहे थे। शिक्षक के मौत की पुष्टि हो गई है। हालांकि कहा जा रहा है कि जांच के बाद ही क्लियर होगा कि मौत हार्ट-अटैक से हुई है या फिर उसका दूसरा कोई कारण है। आपको बताते चले कि भागलपुर जिले के नौगछिया से पहले kk pathak कटिहार पहुंचे थे। उन्होंने वहां शिक्षकों से बातचीत करते हुए नौ बजे से पाँच बजे वाले स्कूल को लेकर उन्होंने वहां शिक्षकों से बातचीत में नौ बजे से पाँच बजे वाले स्कूल समय को लेकर बातचीत नहीं की। आपको बता दें कि विधानसभा में नौ से पाँच बजे वाले समय को लेकर मुख्यमंत्री नाराज हो गए थे। उसके बाद सदन में हंगामा भी हुआ था। दूसरे दिन मुख्यमंत्री ने kk pathak को ईमानदार अधिकारी बताते हुए विपक्ष को लताड़ लगाई। आज जब kk pathak कटिहार पहुंचे तो उन्होंने कहा कि स्कूल दस बजे से चार बजे तक ही चलेंगे, इससे शिक्षकों को थोड़ा ध्यान देना होगा और वे थोड़ा पहले आए और थोड़ा देर से जाएं। kk pathak ने कहा कि इस दौरान वे कमजोर बच्चों पर ध्यान दे पाएंगे। kk pathak ने कहा कि इस दौरान वे कमजोर बच्चों पर ध्यान दें, उन्हें पढ़ाएं। kk pathak ने कहा कि बच्चे अभी काफी कमजोर हैं, आठवीं का बच्चा शुद्ध हिंदी नहीं पढ़ पाता है, ये अच्छी बात नहीं है। kk pathak कटिहार पहुंचे थे। मूसापुर प्रखंड शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में ट्रेनिंग ले रहे शिक्षकों को उन्होंने संबोधित किया। बहरहाल आपका इस खबर को लेकर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब।